नमस्कार दोस्तों, RG Studio चैनल में आपका स्वागत है, मेरा नाम राघुल है, मैं एक टीचर हूँ दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको लोगप्रे खेलों की प्रमुक खेल सब्दावली के बारे में बताऊँगा दोस्तों, अकसर एक्जांस में इस तरह के प्रसनाते जिसमें कि आपको एक सब्द दे जाता है और आपसे पूछा जाता है कि ये सब्द किस खेल से सम्बंदित है जैसे कि यदि मैं आपको एक सब्द दे दूं, किद्नी पंच और आपसे पूछूँ कि ये खेल से संबंदित है फुटबॉल से, किरकेट से, बॉक्सिंग से या फिर सत्रंज से तो किट्नी पंच सब्द बॉक्सिंग से संबंदित होता है तो दोस्तों अपने इस वीडियो में मैं आपको इस संबंद में पूरी जानकारी दूँगा दोस्तों अब मैं अपने वीडियो को सुरू करने जा रहा हूँ लोगप्रे खेलों की प्रमुख खेल सब्दावली, टॉप, स्पोर्स, ग्लॉसरी और पॉपलर गेम्स टेनिस खेल की प्रमुख सब्दावली क्या होती है? होकी खेल की प्रमुख सब्दावली होती है? सेंटर फारवार्ड, पेनाल्टी स्ट्रोक, प्लिक, स्कूप, बुली, पुस इन अधी प्रस्ट फुटबॉल खेल की प्रमुखेल सब्दावली क्या होती है फुटबॉल खेल की प्रमुखेल सब्दावली होती है सेंटर, स्ट्राइकर, फ्री किक, ड्रिबल, फॉल, रेफरी, आफसाइड, पेनाल्टी सूड, आदी प्रस्न क्रिकेट खेल की प्रमुक खेल सब्दावली क्या होती है क्रिकेट खेल की प्रमुक खेल सब्दावली होती है बेल्स, डेड़ बॉल, गली, मिड़, मिड़, एक्स्ट्रा कवर, ठार्ड मैन, गुगली, चाइना मैन, आदी प्रस्न बॉक्सिंग खेल की प्रमुक खेल सब्दावली क्या होती है बेल्ट, पंच, होक, हेंग, अन, हिल, नॉक आउट, रिंग, बोलो पंच, किड्नी पंच, आदी प्रस्न सत्रंज खेल की प्रमुक खेल सब्दावली क्या होती है सत्रंज खेल की प्रमुक खेल सब्दावली होती है चेकमेट, स्टेलमेट, कैसेलिंग, विसप, नाइट, रूख, पोल, ग्रेंड मास्टर आदी प्रस्न बैडमिंटन खेल की पुर्मक सब्दावली क्या होती है बैडमिंटन खेल की पुर्मक खेल सब्दावली होती है सटल, नेट, स्मैस, बोर्ड, हाई सर्विस, सर्विस ब्रेक आदी तो दोस्तों अभी आपको जो मैंने वीडियो में जानकारी दी उससे संबंदित मैं आपसे दो प्रस्न पूछूँगा आपको इन प्रस्नों के उत्तर मुझे कमेंट बॉक्स में लिखके बताने है और अगर आपका कोई सजेशन है या आप किसी पर्टिकुलर टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं ओवे आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखके बता सकते है प्रस्न एक चाइना मैं सब्द किस खेल से सम्मदित है प्रस्न बोग पैनाल्टी स्टोक सब्द किस खेल से सम्मनित है दोस्तों अपने अगले वीडियो में मैं आपको भारत के प्रमुक सोज संस्थान के बारे में बताऊंगा ये एक बहुती महत्यपुन टॉपिक है और अक्सार एक्जामस में इस टॉपिक से प्रस्ण आते हैं जैसे कि अगर आप से पूछा जाए कि भारतिय चीनी तक्नीकी संस्थान कहां इस्थित है तो ये कानपूर में इस्थित है भारतिय किसी अनुसंदान संस्थान कहां इस्थित है तो ये नई दिल्ली में इस्थित है दोस्तों किर्प्या मेरे वीडियो को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को ओन कर लिजे ताकि आपको मेरे अगले वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके दोस्तों मेरे वीडियो को लाइक और सेर करना ना भूलिएगा वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद जैहिंद